हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Utkarsh Nursing Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पे मैं आप लोगों से आज बात करने वाला हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर, जिसका हमारा जो आज का जो टॉपिक डिटेल है वो है कि norcet का एग्जाम जो है सर मैं पहली बार देने जा रहा हूं और पहली बार मैं इसको कैसे क्लियर करूं या कैसे क्रैक करूं। ये एक बहुत ही मुद्दे वाला प्रश्न है। बहुत सारे बच्चों की तरफ से ये प्रश्न बार बार मेरे को मिलता आया है और मिलता रह रहा है कि सर मैंने तो आज से पहले एग्जाम दिया नहीं है और मैं पहली बार इस एग्जाम को दे रहा हूं और फर्स्ट Attempt में ही अगर मैं इसको क्रैक करना चाहता हूं, क्लियर करना चाहता हूं, तो मेरा क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए, मेरा क्या प्लान होना चाहिए। तो मैं अपनी पूरी ईमानदारी से इस सवाल का जवाब अगर देने जाऊं तो पहला तो मेरा जवाब यही निकल के आएगा कि आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी इसके लिए। तो सर क्या मैं पढ़ लूं तो मेरा पहली बार में norcet क्लियर हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। लेकिन कई ऐसे बच्चे हमने देखे हैं जो पढ़ते हैं फिर भी क्लियर नहीं हो पाता है। अब बात वहां फंस जाती है। बाकी इस सवाल का जवाब बहुत सिंपल है, है ना, मेरे को अलग से बताने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि पढ़ने से ही norcet क्लियर होता है, ये तो पूरी दुनिया जानती है, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, सब लोग यहाँ पे जानते हैं। लेकिन पढ़ने के अलावा ऐसा क्या है सर, ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट मुद्दे की बात है जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी पड़ेगी, उसके बारे में आज हम थोड़ा इस वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको पहली बार बता देता हूं कि norcet का एग्जाम आज तक जिन बच्चों ने नहीं दिया है और उनका ये फर्स्ट Attempt है, उन बच्चों को पहले ये पता होना चाहिए कि norcet का जो पेपर होता है, norcet का जो एग्जाम होता है, इस norcet के एग्जाम के अंदर, इस norcet अभी जो आप दोगे वो norcet 7 एग्जाम होगा। और सबसे पहले एग्जाम का पैटर्न जो बिल्कुल अलग है, जो norcet 6 से चेंज हुआ है, अभी 7 में भी एक बदलाव है, वो है कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये दो पारी में पेपर होता है, एक तो प्री और एक मेंस, एक प्री और एक मेंस। और ये जो प्री का एग्जाम होता है इसमें आपको 100 क्वेश्चन मिलेंगे जो 80 सब्जेक्ट के और 20 नॉन सब्जेक्ट के रहेंगे, और इनको 5 डिवीजन के अंदर डिवाइड किया 100 क्वेश्चन को, जो 20-20 का डिवीजन होगा, 20-20 के 5 डिवीजन होंगे, और 20 क्वेश्चंस को करने में आपको 18 मिनट का वक्त लगेगा, 18-18 मिनट का वक्त लगेगा आपको 20 क्वेश्चन को करने में। वक्त दिया जाएगा, लगेगा नहीं, दिया जाएगा, आपको तो कितना भी लग सकता है, दिया जाएगा। तो टाइम मैनेजमेंट का इश्यू आपका बिल्कुल नहीं है। तो पहली बार दे रहे हो, दूसरी बार दे रहे हो, जो स्पेशली पहली बार दे रहे हो उन बच्चों का एक बड़ा इश्यू होता है टाइम मैनेजमेंट का। तो टाइम मैनेजमेंट एग्जाम आपका कर रहा है, 18-18 मिनट 20 क्वेश्चन मैनेजमेंट कर रहा है। ये जो 20-20 क्वेश्चन आपको करने हैं उसमें अब आपको ये रखना है कि नेगेटिव मार्किंग कम की जाए।
और अटेम्प्टिंग थोड़ी अच्छी की जाए। तो पहला एस्पेक्ट यही है, अगर आप इस NORCET को क्रैक करना चाहते हो फर्स्ट अटेम्प्ट में <clears throat> तो आपको इस एग्जाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा और इसके लिए आपको 20 में से तकरीबन तकरीबन 14 से 15, 13 से 15 कह दूं मैं, मिनिमम 13 मैक्सिमम 15 क्वेश्चन करने हैं आपको। अगर आप तेरह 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 प्रश्न करते हो तो आपके टोटल 5 में पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन हो जाते हैं। और आप पंद्रह पंद्रह करते हो तो सॉरी सिक्सटी फाइव, तेरह तेरह से हो गए सिक्सटी फाइव, और पंद्रह पंद्रह करते हो आप तो पिचहत्तर। ये क्वेश्चन आपके अटेम्प्टिंग हो जाती है। 65 से 75 के बीच में अगर आपकी क्लियर अटेम्प्टिंग है और उसमें नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है तो, तो आप समझो क्वालिफाई आराम से हो गई। नेगेटिव मार्किंग कम ही रखनी होती है हर बार। तो मेरा पहला टारगेट ये है अटेम्प्टिंग का कि मैं हर 20 में से 13 या 15 प्रश्न करूंगा, 13 या 15 क्वेश्चंस जो है वो मैं यहाँ पे हर 20 क्वेश्चन में से 13 या 15 क्वेश्चंस, 13 से 15 क्वेश्चंस करूंगा। हो सकता है 16 17 भी आए आपको तो वो भी मना नहीं है, पर ये आप कर सकते हो। नॉन नर्सिंग थोड़ा लास्ट वाला पोर्शन के रूप में खुलता है, ये जो अंतिम वाला, तीन चार में नर्सिंग खुलती है तो नर्सिंग का थोड़ा ज्यादा ही रखना है, किसी में 16 कर दिए किसी में 17 कर दिए, ताकि नॉन नर्सिंग में नहीं भी आएगा तो कर देंगे। पर आपको बिल्कुल भी नेगेटिव मार्किंग नहीं करनी है। जो सवाल आपने कभी सुना ही नहीं है तुक्का नहीं मारना, कुल मिला के तुक्का हमेशा गलत होता है, ये बात मान के चलो। जो पहली बार अटेम्प्ट कर रहा है, जो पहला एग्जाम दे रहा है बच्चा, तो ज्ञान होना जरूरी है, और ज्ञान नहीं है तो तुक्का गलत ही होगा, उससे आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। तो इसको तो आपको करना पड़ेगा क्वालिफाई, और इसमें अटेम्प्टिंग आपकी 13 से 15 के बीच में हर सेक्शन में करने हैं क्वेश्चंस। टोटल 75 टारगेट रखना है, है ना, और ज्यादा से ज्यादा इसको लेके जाओ तो पिचासी, पिचासी से ऊपर नहीं करने, 85 आपका मैक्स रहना चाहिए। एग्जाम को सिर्फ क्वालिफाई करना है। क्वालिफाई करने के लिए आपको परसेंटाइल स्केल से आंका जाता है, तो अच्छे परसेंटाइल तभी बनेंगे जब आपके ज्यादा करेक्ट आंसर होंगे, नेगेटिव से बचना है। मेंस की तरफ आता हूं मैं, तो मेंस का पेपर जो होता है इसका पैटर्न जो है वो कुछ इस तरीके का रहता है, इस तरीके का रहेगा कि 45 मिनट के अंदर 40 क्वेश्चन आपको करने के लिए दिए जा रहे हैं, है ना। 45 मिनट का वक्त है और 40 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन जो है वो आपको 45 मिनट के अंदर करना है। और ऐसे 45 मिनट के अंदर 40 क्वेश्चन, 45 मिनट के अंदर 40 क्वेश्चन और 45 मिनट के अंदर 40 क्वेश्चन, यानी कि आपको 160 क्वेश्चन मिलेंगे 180 मिनट के अंदर, है ना। 180 मिनट का वक्त है और 160 क्वेश्चन आपको करने हैं। यहाँ पे थोड़े क्वेश्चन लेंथी होंगे, ध्यान रखना। यहाँ पे थोड़े क्वेश्चन जो है वो क्या रहेंगे, थोड़े लेंथी रहेंगे। वन से मिनट, हम्म तो यहाँ पे क्वेश्चन थोड़े लेंदी रहेंगे। सॉरी ये स्लाइड इंट्रक्शन था पैनल का, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे थोड़े क्वेश्चन लेंदी रहेंगे, तो यहाँ पे आपको मतलब कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज काम आएगा। जो बच्चा पहली बार norcet का एग्जाम दे रहा है उसके लिए ये एग्जाम पढ़े ही काम आएगी, यहाँ पढ़े ही काम आएगी। यहाँ पे आप जो है इसको कर भी सकते हो आसानी से, क्वालिफाई करना ईजी हो जाएगा। लेकिन मेंस के एग्जाम में ध्यान, ज्ञान और ध्यान दोनों चाहिए। ध्यान मतलब सवाल को समझ सबसे इंपॉर्टेंट है, सवाल को समझना, कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज लगेगा। जितना लंबा पढ़ा होगा, जितना बढ़िया पढ़ा होगा, जितना ज्यादा पढ़ा होगा, वो इसके अंदर यहाँ पे काम आने वाला है। जो हम रोज सुबह छह बजे उठ के norcet सीरीज की क्लास में पढ़ते हैं, वो आपको यहाँ पे काम आने वाला है। ये दो बातें आपको महत्वपूर्ण है जो ध्यान रखनी है। अब norcet के एग्जाम को ज्यादा दिन नहीं बचे हैं और मुझे पहली बार में इसको क्रैक करना है सर, तो थ्योरी को थोड़ा अच्छे से रिवाइज कर लो। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो है वो जरूर पढ़े। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो है वो आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ने हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको यहाँ पे मदद करने वाले हैं। और कौन कौन से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है इनको मैं इंक्लूड करने वाला हूं। norcet सीरीज का भी आठ सौ एपिसोड आ रहा है, ये आठ सौ एपिसोड norcet सीरीज का कब आने वाला है? इस बीस तारीख को। तो इस आठ सौ एपिसोड में बीस तारीख को सुबह छह बजे एट हंड्रेड एपिसोड है और उसमें norcet के एग्जाम के सभी महत्वपूर्ण टॉपिक और सभी आए हुए प्रश्न जो है एक ही क्लास में निपटा देंगे, तो आपके लिए और ज्यादा आसान हो जाएगा। तो उस क्लास में आपको सब जगह से छुट्टी लेके पूरा क्लास को लाइव देखना है और हर क्वेश्चन को समझते हुए पढ़ते हुए आगे बढ़ना है, ताकि norcet के एग्जाम को एक ही बार में कैसे क्रैक किया जा सके, ये उसका एक सीधा सा और सिंपल सा तरीका रहेगा। तो ये पूरी कहानी जो है आपको मेरे हिसाब से दिमाग में क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। तो norcet के एग्जाम ओरिएंटेड ये जो पढ़ाई है वो आपको करनी है। तो बस NORCET series plus study plan जो हम बता रहे हैं, प्लस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, अपनी थ्योरी को हल्का रिवाइज कर लो। क्वेश्चन प्रैक्टिस हमने आज तक की है, अब भी हमें क्वेश्चन प्रैक्टिस ही करने, जहां से सवाल आता ही आता है वो टॉपिक आपको क्लियर होना चाहिए। जैसे एबीजी का सवाल आता ही आता है तो एबीजी का कोई सवाल गलत नहीं हो, इस तरह के टॉपिक को आपको क्लियर रखना है। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो क्लियर रखने हैं, जो सवाल रिपीट होते रहते हैं वो आपको पता होने चाहिए, और साथ में आपका एग्जाम का पैटर्न ओरिएंटेशन आपको बहुत अच्छे से होना चाहिए। खुद पे विश्वास रखिएगा और डेफिनेटली आप पहली बार में अपनी पसंदीदा रैंक निकाल लेंगे। तो चलिए, ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड की है। एक और खास बात जो मैं आपको अभी यहाँ पे बताने वाला हूँ प्यारे दोस्तों, जो हमारा एक महत्वपूर्ण मुद्दे की बात रहेगी इस वीडियो के अंदर, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप norcet के एग्जाम को देने जा रहे हैं, और एक और इंपॉर्टेंट है कि norcet के एग्जाम में ये पैटर्न चेंजेस तो हर बार होता आया है, आपने इसको कई बार देखा भी है, और norcet हर बार अपने पैटर्न को चेंज करता है। जैसे इस बार इसने जो नया किया है वो है कि इसका थोड़ा लेंदी पेपर बनेगा। ये norcet ने नया किया है कि पेपर जो है वो थोड़ा क्या बनेगा, लेंदी बनेगा। लेंदी इन द सेंस कि 160 अगर क्वेश्चन आपको करने को दिए जा रहे हैं 180 मिनट, तो उसका थोड़ा सा वो रहेगा, लॉन्ग रहेगा पेपर का पैटर्न। जो हमने ये दूसरा वाला जो मेंस के, क्योंकि सिलेक्शन मेंस के पेपर से होता है, प्री के नहीं होगा। प्री का पेपर तो क्वालिफाई करना है, मेंस के पेपर से सिलेक्शन होगा। अब मेंस का पेपर जो है वो थोड़ा क्या बनेगा, लेंदी बनेगा, 160 क्वेश्चन 180 मिनट। तो बस आपको क्या है कि सवाल को पढ़ने की थोड़ी वो डेवलप करनी पड़ेगी ताकत, और ये बार बार क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा। जितने क्वेश्चन पढ़ रखे होते हैं एग्जाम में क्वेश्चन को समझना उतना आसान हो जाता है। तो अभी एक महीने में ज्यादा जोर थ्योरी पे नहीं देके क्वेश्चन प्रैक्टिस पे देना है, ये आपका पहला मुद्दा होना चाहिए। बाकी 20 तारीख को हम मिलेंगे और सारे महत्वपूर्ण टॉपिक, ताकि आप पहली बार में NORCET क्लियर कर लो, ये मेरी तरफ से आपको रहेगा। अब आप सभी को पता है कि उत्कर्ष आप लोगों के लिए लेके आया है, चाहे आप NORCET की चाहे आरआरबी की तैयारी कर रहे हो, उत्कर्ष ऐप पे चल रहा है शिक्षा महोत्सव, जिसमें सभी ऑनलाइन कोर्सेज के ऊपर 78% का फ्लैट डिस्काउंट, साथ में NG13 coupon code apply करने पर 13% का अतिरिक्त डिस्काउंट, और रक्षाबंधन की खुशी में 100% रिवॉर्ड पॉइंट जीतने का मौका। क्या जबरदस्त, मतलब आप लोगों के लिए एकदम सोने पे सुहागा हो जाएगा मामला। और उत्कर्ष के सभी ऑनलाइन कोर्सेज, चाहे वो NORCET का रामबाण बैच हो, प्राइम हो, चाहे टारगेट 7 जो NORCET टारगेट 7 का हमारा एमसीक्यू बैच है, थ्योरी बैच है, सभी तरह के बैचेज जो है वो यहाँ पे आपको मिल रहा है, डिस्काउंट के साथ में मिल रहा है। तो आज ही उत्कर्ष ऐप डाउनलोड करना है, अपने आप को उसमें एनरोल करना है और जो आपका पसंदीदा कोर्स है उसको परचेज करना है और अपनी तैयारी को मजबूती देनी है। तो चलिए आज के सेशन को यही विराम देता हूं। आई होप आप मेरी बात को समझ पाए हैं और पहली बार में कैसे हम क्रैक कर सकते हैं इस NORCET के एग्जाम को, ये बात आपको दिमाग में घर कर गई है। तो मिलते हैं दोबारा और आपको मिलता रहेगा गाइडेंस। रोज सुबह 6 बजे उठे, NORCET सीरीज की क्लास अटेंड करें। और वो कहते हैं कि लक्ष्य कोई भी बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो लड़ना पूरे उत्साह से है, पहली दूसरी से फर्क नहीं पड़ता है, सफलता से फर्क पड़ता है और वो मिलेगी जरूर। मंजिल तो मिल ही जाएगी, भटकते ही सही, गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। तो मिलते हैं दोबारा एक नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।